Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम ये onion ring बनाना सीखेंगे। रिंग को दूसरे रिंग से कवर करना सीखेंगे, इसे onion ring कहते हैं। और needle tatting में तो बहुत इजी है इसको बनाना, बस थोड़ी सी ट्रिक है उसको आप समझ लें, एक ही तरीके से बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए देखिए मैंने ये 20 नंबर का थ्रेड ले लिया है और ये 7 नंबर की नीडल में इसको डाल लिया है। तो सबसे पहले चेन से शुरू करते हैं, डायरेक्ट रिंग से नहीं, चेन बना रही हूँ मैं यहाँ पे। 12 डबल स्टिचेस ले लेती हूँ फटाफट। तो ये 12 डबल स्टिचेस मैंने ले लिए हैं और ये नीडल मैं पूरी खींच दूंगी क्योंकि चेन है ना, तो इसमें पीछे लूप नहीं छोड़ेंगे। तो ये देखो चेन बना ली। अब इसको रिवर्स करके यहाँ पे नोट लगा देते हैं। अब आगे हम रिंग बनाते हैं। 8 डबल स्टिचेस पिको 8 डबल स्टिचेस लेके हम ये रिंग बनाते हैं। देखिए शटल tatting में ट्रू रिंग मॉक रिंग के कॉन्सेप्ट जो है वो ज़्यादा मायने रखते हैं। needle tatting में तो हमारा सिंपल सा एक ही मेथड है, उसी से चेन बनाते हैं, उसी से रिंग बनाते हैं। तो ये 8 डबल स्टिचेस पिको 8 डबल स्टिचेस लेके हम रिंग बना रहे हैं। इसको ट्रू रिंग बोल लीजिए आप, ये ट्रू रिंग ही है बेसिकली। तो ये हम फटाफट से 8 डबल स्टिचेस और ले रहे हैं। 8 डबल स्टिचेस पिको 8 डबल स्टिचेस। ये देखिए इस तरीके से हमने स्टिचेस ले लिए। नीडल खींच लेंगे, पीछे लूप छोड़ेंगे क्योंकि रिंग बना रहे हैं, तो इस लूप में से हमको नीडल गुजारनी है और स्टिचेस को पकड़ के रखेंगे। तो ये देखो ये रिंग बन गया है। अब इसको कवर करने के लिए सेकंड रिंग जो onion ring हमने बनाना है, इसके ऊपर दूसरे रिंग की कवरिंग करनी है, तो फ्रंट से ही नोट लगानी, रिवर्स वर्क नहीं करना हमको। तो नोट लगा ली। अब यहाँ पे हम देखें दूसरे रिंग के लिए यहीं से हमने स्टिचेस लेने हैं। पहले तो 12 डबल स्टिचेस लेते हैं, 12 डबल स्टिचेस जॉइन 12 डबल स्टिचेस लेना है, लेकिन पहले 12 डबल स्टिचेस लेके ये देखिए हमने ये इसको ऑफ नीडल कर लिया स्टिचेस को, लेकिन ये लूप पूरा नहीं खींचेंगे, याद रहे हम चेन नहीं बना रहे, रिंग ही बना रहे हैं दूसरा भी। और ये देखें अब यहाँ पे जॉइन लगाना है हमको, जॉइन हमको लगाना है बॉल थ्रेड से। तो जो बॉल थ्रेड है वो पिको के सामने कर लेंगे। ये देखें ये बॉल थ्रेड है हमारा, ये बॉल वाला थ्रेड जो है पिको के सामने हमने कर लिया। अब क्रोशे हुक से ये पिको के पीछे से आते हुए ये बॉल थ्रेड हम पिको में से निकाल लेंगे इस तरीके से।
और इसको थोड़ा बड़ा कर देंगे और इसमें से नीडल पास कर लेते हैं अब, क्योंकि रिंग बना रहे हैं तो नीडल तो इसके चारों तरफ घूम नहीं सकती। तो ये वाला जॉइन हमने हाफ स्टिचेस लेके ऑफ नीडल कर दिया और इसको इस तरह से जॉइन लगाया, ठीक है। अब बाकी के ट्वेल्व डबल स्टिचेस बिल्कुल इसकी पास से ही हम इसी के पास से शुरू कर लेंगे। ये देखो वन गैप नहीं आए यहाँ पे, ये ध्यान रखना। टू गैप आएगा तो वो किप, वो पिको बन जाएगा हमारा। तो ये मैं ट्वेल्व डबल स्टिचेस ले लेती हूँ और अब यहाँ से हमने नीडल खींच देनी है, पूरी यहाँ से खींच देंगे क्योंकि रिंग तो नीचे क्लोज होना है, उसका लूप हमने पहले छोड़ा हुआ है। तो अब यहाँ से हमने इस लूप में से नीडल पास कर लेनी है और स्टिचेस को पकड़ते हुए हमने ये रिंग क्लोज कर लेना है। तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा onion ring हमारा बनके तैयार हो गया। और यहाँ पे ये देखो इस तरीके से। अब इसके बाद चेन बनानी है तो इसको रिवर्स करना पड़ेगा। देखो बहुत ही ब्यूटीफुल हमारा onion ring बन गया है, बहुत सफाई से बना है। इसको रिवर्स करके हमने नोट लगानी है। रिवर्स इसलिए किया क्योंकि इसके बाद भी चेन बनानी है हमको। इसी तरीके से हम लेसेस वगैरह बनाएंगे। तो नेक्स्ट चेन शुरू करने से पहले पिछली चेन के फर्स्ट स्टिच को हमने उठा लेना है। इससे बिल्कुल अच्छी सी फिनिशिंग आती है यहाँ पे। तो इसके भी हम ट्वेल्व डबल स्टिचेस ले लेंगे और ये फिर हमारा चेन onion ring चेन, ये एक छोटा सा पैटर्न जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो ये देखो ट्वेल्व डबल स्टिचेस लेके मैंने पूरी नीडल ये खींच ली है और यहाँ पे स्टिचेस टाइट करके रिवर्स करके यहाँ पे भी हमने नॉट लगा दी। तो ये कंप्लीट हो गया। तो देखा ना कितना ब्यूटीफुल ये onion ring बना है। इसकी प्रैक्टिस करना। Thank you.